हाँ जी, चलो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो टॉपिक था ANISOTROPIC EFFECT. ANISOTROPIC EFFECT जो हमारा पहला इफेक्ट हमने पढ़ा chemicalshift को अफेक्ट करने वाला, वो था इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और दूसरा हो जाएगा ANISOTROPIC EFFECT. एक्चुअल में ANISOTROPIC EFFECT होता क्या है, ठीक है ना, ये डायरेक्शन डिपेंडेंट इफेक्ट होता है। मतलब मेनली क्या होता है कि आपके जो प्रोटॉन होते हैं वो प्रोटॉन जब इस, जब किसी एक पर्टिकुलर रीजन में या एक पर्टिकुलर एरिया, मतलब पर्टिकुलर डायरेक्शन में जब होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग अगर कोई भी मैग्नेटिक इफेक्ट उसको अफेक्ट करता है तो उसको हम ANISOTROPIC EFFECT बोलते हैं। ANISOTROPIC EFFECT के अंदर होता क्या है, ये मेनली वहाँ काम करता है जहाँ पे किसी भी सिस्टम के अंदर पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, या तो वो डबल बॉन्ड हो या वो ट्रिपल बॉन्ड हो, ठीक है। तो इसका सबसे सिंपल सा एग्जाम्पल या समझने के लिए हम इसको कैसे समझते हैं वो समझो। देखो भाई, जब हम बात करते हैं, मान लिया कार्बन के पास कोई हाइड्रोजन जुड़ा हुआ था, ठीक है, और ये कार्बन आपका डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, एक कार्बन आपका ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है और एक कार्बन आपका सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। एक चीज और समझो, carbon triple bond carbon carbon, sorry ये हो जाएगा कार्बन एंड देन फिर हाइड्रोजन, और carbon single bond carbon single bond hydrogen. तो हमने दो एग्जाम्पल लिए हैं, ठीक है। अब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर अगर किसी कार्बन के पास डबल बॉन्ड होता है तो उसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होता था, sp2। ट्रिपल बॉन्ड होता था तो क्या होता था, sp, और सिंगल बॉन्ड होता था तो क्या होता था, sp3।
sp3।
ठीक है, ऐसे ही इसके अंदर देखो, इसके अंदर क्या हुआ है, हाइड्रोजन आपका जिस एटम के साथ जुड़ा हुआ है, हाइड्रोजन आपका जिस एटम के साथ जुड़ा हुआ है उसका हाइब्रिडाइजेशन चेंज नहीं हुआ। इसके अंदर सबका हाइब्रिडाइजेशन क्या है, sp3 ही है, ठीक है। बट उससे जो नेक्स्ट कार्बन है उसका हाइब्रिडाइजेशन चेंज हुआ है, sp2, यहाँ पे sp और यहाँ पे sp3। अब मुझे एक बात बताओ, ये जो हाइब्रिडाइजेशन होते हैं ना, हाइब्रिडाइजेशन किस तरह से अफेक्ट करेगा chemicalshift को? इसमें मेनली होता क्या है, जब किसी भी कंपाउंड के अंदर आप ये मान के चलो, मान लिया जैसे कि sp2 हाइब्रिडाइजेशन था तो किसी sp3 हाइब्रिडाइजेशन, तो किसी एटम के पास अगर sp3 हाइब्रिडाइजेशन है तो उसके अंदर एस ऑर्बिटल और तीन पी ऑर्बिटल, यानी कि जो एस ऑर्बिटल का कंट्रीब्यूशन होता है वो होता है ट्वेंटी फाइव परसेंट और पी ऑर्बिटल का कंट्रीब्यूशन होता है सेवेंटी फाइव परसेंट। तो एस ऑर्बिटल जो होता है वो न्यूक्लियस के ज्यादा पास होता है, ठीक है। तो आप ये मान के चलें, मतलब आप ये समझें कि अगर किसी भी एटम के ऑर्बिटल्स में या किसी भी एटम के पास जो हाइब्रिडाइजेशन होता है उसके अंदर जितना ज्यादा एस का कंट्रीब्यूशन होगा वो एटम उतना ही ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी शो करता है। क्यों? क्योंकि एस का कंट्रीब्यूशन जितना ज्यादा होता है, एस वाले इलेक्ट्रॉन जितने ज्यादा होते हैं, वो एटम इलेक्ट्रॉन्स को उतना ही ज्यादा अट्रैक्ट करता है। क्यों अट्रैक्ट करता है? क्योंकि एस ऑर्बिटल न्यूक्लियस के सबसे ज्यादा पास होते हैं। अगर मैं एस पी डी एफ की बात करूंगा तो एस जो है वो न्यूक्लियस के सबसे ज्यादा पास होगा, फिर डी, वो फिर पी, फिर डी और फिर एफ। यानी कि एस की जो डिस्टेंस है न्यूक्लियस से वो सबसे कम, फिर पी की, फिर डी की और फिर एफ की। तो एस इलेक्ट्रॉन्स की डिस्टेंस न्यूक्लियस से सबसे कम होती है। तो इसलिए आप ये समझें कि किसी भी हाइब्रिडाइजेशन के अंदर या किसी भी एटम के पास, जैसे मान लिया ये वाला था, ये कार्बन, इस कार्बन के पास sp2 हाइब्रिडाइजेशन है और sp2 हाइब्रिडाइजेशन का मतलब होता है एस और पी, यानी कि एक एस और दो पी। इसका मतलब क्या होगा, टोटल तीन ऑर्बिटल, तो एस का हिस्सा कितना है, थर्टी थ्री परसेंट। अगर मैं बात, अगर मैं एस पी की बात करता हूँ तो एस के पास कितना होगा, फिफ्टी परसेंट, पी का भी फिफ्टी,
थ्री। पचास।
फिफ्टी परसेंट।
इसमें एस का कितना होगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट।
पच्चीस।
तो जितना ज्यादा एस का कंट्रीब्यूशन है, जितना ज्यादा परसेंटेज ऑफ एस, इसको हम बोलते हैं percentage of S character, percentage S character, ठीक है। परसेंटेज एस कैरेक्टर जितना ज्यादा होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उतनी ही ज्यादा होती है, ठीक है। तो अब एक बात समझो, जैसे कि मान लिया ये जो दूसरे नंबर का जो कार्बन था उसके पास, अगर मैं इस सेकंड वाले एग्जांपल की बात करता हूँ, यहाँ पे sp2 यानी कि ये sp2, sp और sp3, इन तीनों में किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी, sp वाले की। हाँ जी, किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी,
एसपी की।
sp की। और जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, अरे देवी जी उसके पास
क्यों?
फिफ्टी परसेंट कंट्रीब्यूशन है ना उसका।
एस कैरेक्टर फिफ्टी परसेंट नहीं हुआ, तो एस कैरेक्टर ज्यादा होगा तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा।
तो
एक लाइन ये याद रखना, इसको लिख लेना, इसको लिख लेना, electronegativity, electronegativity directly proportional to percentage of S character, ठीक है ना, ये लाइन लिख लेना, परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर।
जितना ज्यादा एस कैरेक्टर होता है उतनी ही ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है। ठीक, तो एसपी वाले केस में जो एक ट्रिपल बॉन्ड वाला था, एसपी वाले केस में क्या हुआ है कि यहाँ पे जो एस कैरेक्टर था सबसे ज्यादा था, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा होगी, तो दूसरे वाले की chemicalshift वैल्यू सबसे ज्यादा होगी। यानी कि अगर मैं आपसे पूछने लगूं, मैं क्या पेपर में भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो सेकंड वाला एग्जांपल है इसमें से किस, इसमें जो है इन तीनों को आप अरेंज करो वन टू थ्री को chemicalshift के डिक्रीजिंग ऑर्डर में, तो सबसे ज्यादा chemicalshift किसकी होगी, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा होगी। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दो तरह से आप चेक कर सकते हैं, या तो एटम्स का डिफरेंस हो, एटम सेम हो गई, एटम सेम हो गए तो किसके बेस पे डिसाइड करेंगे, हाइब्रिडाइजेशन के बेसिस पे। हाइब्रिडाइजेशन कैसा बताएगा, परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर के बेस पे। Percentage of S character triple bond वाले का ज्यादा था, इसलिए सेकंड वाले की chemicalshift वैल्यू सबसे ज्यादा रहेगी, फिर फर्स्ट वाले की, फिर थर्ड वाले की। तो ऑर्डर क्या रहा, टू वन थ्री। ये बात आपको समझ में आई? हाँ जी, समझ में आई ये बात?
हाँ सर आ गई।
ठीक है। अब इसी को सेम कॉन्सेप्ट को अगर मैं पहले वाले एग्जांपल में लगाऊं वन टू थ्री, तो क्या होता है? देखो अगर मैं इसी कॉन्सेप्ट को इसमें लगा रहा हूँ तो यहाँ पे sp2 है, यहाँ पे sp है और यहाँ पे sp3 है, तो यहाँ पे भी ऑर्डर क्या होना चाहिए, टू वन और थ्री, क्योंकि इसमें जो हाइड्रोजन है वो किससे जुड़ा हुआ है, किससे जुड़ा हुआ है वो, कार्बन से, और कार्बन कैसा है, sp हाइब्रिडाइज्ड।
कार्बन से।
ठीक है, इसमें जो हाइड्रोजन है वो किससे जुड़ा हुआ है, sp3 से। इसमें हाइड्रोजन किससे जुड़ा हुआ है, sp3 से। इसमें हाइड्रोजन किससे जुड़ा हुआ है, sp3 से। बट उससे नेक्स्ट वाला जो कार्बन है उसमें डिफरेंस आ रहा था, तो इसलिए जो सेकंड वाला एग्जांपल होगा यहाँ पे केवल इंडक्टिव इफेक्ट ही काम करता है, केवल परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर ही काम करता है। बट जो ये पहले वाला एग्जांपल था इसके अंदर होता क्या है कि आपने अगर ये ऑर्डर लगाया है तो ये ऑर्डर आपका गलत हो जाता है। ठीक है ना। अब जो कल मैंने आपको टेबल भेजी थी उस टेबल को उठा के देखो, आपको दिखेगा कि जो डबल बॉन्ड वाला था, डबल बॉन्ड वाले की जो डेल्टा वैल्यू है वो चार से छह के बीच में होती है। ट्रिपल बॉन्ड वाले की जो डेल्टा वैल्यू है वो होती है लगभग टू पॉइंट फाइव से थ्री के आसपास, और सिंगल बॉन्ड वाले की कितनी होती है, वन से वन पॉइंट फाइव। ऐसे ही था कुछ? हाँ जी,
हाँ जी सर।
हाँ।
ठीक है, इस टेबल को देख लो और उससे ये, ये अंदाजा लगाओ। तो अब इसमें ऐसा हुआ क्यों, मतलब जो आपने ये कॉन्सेप्ट लगाया था, ये कॉन्सेप्ट आपका सब जगह सही होगा। मतलब ऐसा होता है कि अगर एस कैरेक्टर ज्यादा है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी और chemicalshift वैल्यू भी ज्यादा होगी। बट अगर आपका कोई भी हाइड्रोजन डायरेक्ट किसी डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, डायरेक्ट किसी पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम से जुड़ा हुआ है, तो उस कंडीशन में वहाँ पे एक इफेक्ट काम करता है जिसको बोलते हैं हम ANISOTROPIC EFFECT, ठीक। और ये जो ANISOTROPIC EFFECT है, अब हम इसके कुछ एग्जांपल्स की बात करेंगे कि ये कैसे कैसे और कहाँ कहाँ मतलब इसका मेन रोल होता है। सबसे पहला, सबसे पहला हम एग्जांपल लेते हैं इसमें कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन का, ठीक है। अब कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन जो होता है, हाइड्रोजन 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 हाइड्रोजन, ठीक है, ये था। अब इसके अंदर होता क्या है कि जो ये कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है ना, यहाँ पे आपके जो ये इसके प्रोटॉन्स थे, ठीक, जब हमने इस एल्कीन के ऊपर, जब हमने इस एल्कीन के ऊपर क्या लगाया है, मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करा, अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड हमने इसके ऊपर अप्लाई किया है, तो यहाँ पर होता क्या है कि देखो जो एटम्स थे उनके पास जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो तो सर्कुलेट होते ही थे, उनका तो अपना मैग्नेटिक फील्ड होता ही था, बट साथ ही साथ यहाँ पे क्या होते हैं, पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। और जो ये पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये पाई इलेक्ट्रॉन्स भी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस में अपना एक इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करते हैं। ये भी पाई इलेक्ट्रॉन्स भी अपना एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करते हैं जिसको हम बोलते हैं इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड, और उसकी एक स्पेसिफिक डायरेक्शन होती है जो कि इन इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट पे डिपेंड करती है। जो चार्ज मूव करता है उसी के डायरेक्शन के अकॉर्डिंग मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन डिसाइड होती है, ठीक है। तो यहाँ पे होगा क्या कि इस सिस्टम के अंदर, इस सिस्टम के अंदर जो इसके जो इलेक्ट्रॉन्स थे, ये इलेक्ट्रॉन्स आपके मतलब सर्कुलेट करते थे, और सर्कुलेट करने से इनका जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो इस तरह से चलेगा, इस तरह से, ठीक है ना। इसका मतलब क्या होगा, यहाँ से निकल, यहाँ से निकलेगा और यहाँ से एंटर कर जाएगा, यहाँ से निकलेगा और यहाँ से एंटर कर जाएगा। अब इसमें क्या होगा, देखो आप देख रहे हो यहाँ पर इसकी डायरेक्शन क्या है, ऐसा चल रहा है, ऐसे चल रहा है, और यहाँ पर आते आते उसकी डायरेक्शन क्या हो गई, ये नीचे की तरफ, ठीक है, और यहाँ पर डायरेक्शन हो गई ये। अब एक बात बताओ कि जो ये बाहर वाला मैग्नेटिक फील्ड था और जो ये अंदर वाला मैग्नेटिक फील्ड है, अगर मैं अंदर वाले मैग्नेटिक फील्ड की बात करूँगा तो इस सेंटर पे इस सेंटर पे यहाँ पे बीच में, यहाँ पे तो इसका जो मैग्नेटिक फील्ड है इन इलेक्ट्रॉन्स का, वो बाहर वाले मैग्नेटिक फील्ड को क्या कर रहा है, अपोज कर रहा है। इसलिए इस सेंटर वाले रीजन को, इस सेंटर वाले रीजन को मैं बोलता हूँ, ये जो सेंटर वाला रीजन था इसको मैं बोलता हूँ क्या, शील्डेड
रीजन।
रीजन, ठीक है। और ये जो प्रोटॉन्स हैं, ये प्रोटॉन्स आपके जहाँ पे हैं, जहाँ ये हाइड्रोजन्स हैं, वहाँ पे देखो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन चेंज हुई है और डायरेक्शन जो है वो कहीं ना कहीं इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में ही हो, हो गई है, ठीक है। तो जो ये प्रोटॉन्स हैं, जो ये प्रोटॉन्स थे, ये प्रोटॉन्स आपके कौन से रीजन में पड़ रहे हैं, डीशील्डेड रीजन में। कहाँ पड़ रहे हैं? हाँ जी, डीशील्डेड रीजन में।
Deshielded region.
और जब प्रोटॉन आपके डीशील्डेड रीजन में पड़ते हैं तो आपको यहाँ पे ये समझ सकते हैं कि ये जो प्रोटॉन्स हैं इनके पास जो बाहर वाला मैग्नेटिक फील्ड था वो भी, और जो इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड है वो भी, वो दोनों सेम डायरेक्शन में हो गए। और जब सेम डायरेक्शन में होंगे तो ये जो प्रोटॉन्स थे, इन प्रोटॉन्स के पास ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड अप्लाइड होगा, यानी कि B effective is equals to क्या होता है, B naught plus B induced, यानी कि डीशील्डेड रीजन के अंदर अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड और इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड दोनों जुड़ जाएँगे। और ऐसी कंडीशन में उन प्रोटॉन्स के पास ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड जाएगा, जिसकी वजह से वो प्रोटॉन्स डाउनफील्ड रीजन में फ्रीक्वेंसी करते हैं, यानी कि उन प्रोटॉन्स की फ्रीक्वेंसी ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड अगर वो फील करते हैं तो उनकी chemicalshift वैल्यू भी ज्यादा रहेगी। ये बात आपको समझ में आई? हाँ जी,
हम्म।
ठीक है ना। और इसी की वजह से क्या होता है यहाँ पे कि कार्बन अगर सिंगल बॉन्ड था तो उसकी chemicalshift वैल्यू मैक्सिमम 1.5 तक होती है, बट जैसे ही वो डबल बॉन्ड पर आ जाता है तुरंत उसकी chemicalshift 4 टू 6 पहुँच जाती है। और अगर वो ट्रिपल बॉन्ड रहता है तो ट्रिपल बॉन्ड के केस में क्या होनी चाहिए थी, ज्यादा होनी चाहिए थी, पर ज्यादा ना होगा वो 2.5 से 3 तक पहुँच जाती है। तो यहाँ पे इसका, इसके अंदर ये एक्सेप्शनल केस है, इसको भी बताऊँगा मैं क्या होता है इसके अंदर, ठीक है। तो मेनली होना क्या चाहिए था कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ने से इसकी chemicalshift वैल्यू बढ़नी चाहिए थी, बट सिंगल फिर ट्रिपल और फिर डबल, यानी कि डबल बॉन्ड वालों की जो chemicalshift होती है वो ट्रिपल बॉन्ड वालों से ज्यादा होती है, ठीक है ना। ये क्यों होता है इसको भी समझते हैं। पहले ये बात आपको समझ में आई, ये जो चीज मैंने बताई, और ये जो इस तरह का जो इफेक्ट था, क्योंकि देखो डायरेक्शन डिपेंडेंट इफेक्ट, डायरेक्शन में पड़ गया प्रोटॉन तो क्या हुआ, अगर जो आपका एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड था उसकी डायरेक्शन में पड़ गया तो दोनों, दोनों मैग्नेटिक फील्ड जुड़ जाएँगे और न्यूक्लियस के पास ज्यादा, मतलब जो प्रोटॉन्स हैं उनके पास ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड जाएगा और उनकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। तो ऐसे ही इसका एक और एग्जांपल है, पहले हम बात करते हैं इसके साथ साथ बेंजीन की। देखो जी, बेंजीन के अंदर क्या होता है, ये बेंजीन है और इस बेंजीन को ना आप मतलब इसके अंदर जो होता है ये इलेक्ट्रॉन सर्कुलेट होते रहते हैं, और जब इलेक्ट्रॉन ऐसे सर्कुलेट होते हैं ना इसके अंदर, तो मैग्नेटिक फील्ड जो होगा, मैग्नेटिक फील्ड कहाँ होगा, इनके परपेंडिकुलर, इलेक्ट्रॉन्स के सर्कुलेशन के परपेंडिकुलर। तो मैग्नेटिक फील्ड जो होता है ना वो आपका ऐसे चलता है इस तरह से, रिंग के नीचे से निकलेगा और रिंग के ऊपर से एंटर कर जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो ये रिंग का सेंटर है, सेंटर में, सेंटर में तो क्या हो रहा है, सेंटर में यहाँ से क्या हो रहा है, सेंटर के पास जो मैग्नेटिक फील्ड है वो तो बाहर वाले मैग्नेटिक फील्ड को क्या कर रहा है, अपोज कर रहा है। बट जो प्रोटॉन्स इसके पास ये जुड़े हुए हैं, अब एक बात समझना, देखो ये जो रिंग है ना, इस रिंग को आप ऐसे मत देखो जैसे कि ये यहाँ पे प्लेन बोर्ड पे हमने चिपका रखी है। इस रिंग को आप जो जमीन है ना, जमीन के पैरेलल ले आओ, ठीक है, जमीन के पैरेलल ले आओ, और जब पैरेलल लाओगे तो नीचे से निकलेगा और ऊपर से एंटर करेगा, नीचे से निकलेगा ऊपर से एंटर करेगा। तो जो प्रोटॉन्स होंगे ये सारे के सारे प्रोटॉन्स जो हैं, ये सारे के सारे जो प्रोटॉन्स होते हैं, ये सब प्रोटॉन्स कौन से रीजन में पड़ते हैं, वहाँ पड़ते हैं जहाँ पे इसका इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड और बाहर वाला अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड, ये दोनों मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे को रीइंफोर्स करते हैं, एक दूसरे की सेम डायरेक्शन में होते हैं, ना कि अपोज करेंगे। और जब एक दूसरे की सेम डायरेक्शन में होंगे तो एरोमेटिक रिंग के लिए जो chemicalshift वैल्यू है वो छह से आठ तक पहुँच जाती है। कहाँ पहुँच जाती है, छह से आठ, क्योंकि इनके अंदर इलेक्ट्रॉन्स का सर्कुलेशन बहुत ज्यादा होता है, रेजोनेंस होता है, तो strong induced magnetic field generate हो जाता है। और जितना ज्यादा इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड होगा वो प्रोटॉन को भी उतना ही ज्यादा रीइंफोर्स करेगा, उतना ही ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड फील कराएगा और उसकी फ्रीक्वेंसी उतनी ही ज्यादा हो जाएगी। ये बात आपको समझ में आई? हाँ जी,
Yes sir.
ठीक है। अब इसी के साथ एक एग्जांपल समझ लो एसिटाइलिन का। मतलब आपसे क्वेश्चन ये पूछ लेता है कि भाई एसिटाइलिन के अंदर ऐसा क्यों हुआ जबकि उसके अंदर ट्रिपल बॉन्ड था और इलेक्ट्रॉन्स भी ज्यादा थे। तो जो ऐसे एसिटाइलिन होता है ना, कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन, इसके पास जो ये हाइड्रोजन्स होते हैं, ठीक है, इसके पास जो ये हाइड्रोजन होते हैं, तो यहाँ पे क्या होता है, जो एसिटाइलिन जो ट्रिपल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड में दो, देखो दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। क्या होते हैं, मतलब अगर मैं बात करूँ कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड की, तो यहाँ पर जो दोनों ये इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, जो पाई इलेक्ट्रॉन्स, दो पाई बॉन्ड है इसके पास, तो ये दो पाई बॉन्ड दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। तो एक के इलेक्ट्रॉन्स ऐसा सर्कुलेट करते हैं और एक के इलेक्ट्रॉन्स इस तरह से सर्कुलेट करते हैं। तो होता क्या है, दोनों के जो इलेक्ट्रॉन्स है वो अलग-अलग डायरेक्शन में सर्कुलेट करते हैं, तो उनका जो रिजल्टेंट होगा वो कहीं ना कहीं उनके बीच से निकल कर आएगा, ठीक है। तो जब उनके बीच से निकल कर आता है तो उसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पे जो पाई इलेक्ट्रॉन्स का इनका अंदर इंड्यूस मैग्नेटिक फील्ड है वो यहाँ से ना निकल के वो आपका इस तरह से निकलता है, ठीक है। जिसकी वजह से क्या होता है, जो हमने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर लगाया है, जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर लगाया हुआ है, तो ये जो प्रोटॉन्स हैं, ये दोनों प्रोटॉन्स कहाँ पड़ते हैं, देखो यहाँ पे क्या कर रहा है, जो अंदर वाला मैग्नेटिक फील्ड है, ये दोनों प्रोटॉन्स उस रीजन में पड़ते हैं कि जब बाहर वाला मैग्नेटिक फील्ड अंदर वाले जो इंड्यूस मैग्नेटिक फील्ड है उसको अपोज कर रहा है, यहाँ पे भी अपोज करता है और यहाँ पे भी अपोज करता है। और जब induce magnetic field applied magnetic field को अपोज करता है तो उस कंडीशन में अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड न्यूक्लियस के पास तक कम पहुंचता है, और कम पहुंचता है तो हम कह सकते हैं कि जो हाइड्रोजन थे वे किस रीजन में थे, शील्डेड रीजन में। किस रीजन में थे वे, शील्डेड रीजन में। ये बात आपको समझ में आई? जिसकी वजह से इसकी ट्रिपल बॉन्ड वाले की chemicalshift carbon double bond carbon से ज्यादा होनी चाहिए थी, बट ऐसा नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे जो ANISOTROPIC EFFECT था उसकी वजह से क्या हुआ है, ट्रिपल बॉन्ड वाले की chemicalshift डबल बॉन्ड वाले से कम हो गई। आपसे पूछ लेता है कि भाई ट्रिपल बॉन्ड की जो chemicalshift है वो डबल बॉन्ड से कम होती है, क्यों कम होती है, ANISOTROPIC EFFECT की वजह से। ANISOTROPIC EFFECT का मतलब ये था कि जो इसके अंदर पाई इलेक्ट्रॉन्स थे उनकी वजह से जो इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड है वो जो प्रोटॉन्स हैं उनकी मतलब प्रोटॉन्स जो है प्रोटॉन्स उस रीजन में पड़ते हैं जिस रीजन में induced magnetic field applied magnetic field को यानी कि बाहर वाले मैग्नेटिक फील्ड को अपोज करता है, जिसकी वजह से अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड न्यूक्लियस के पास तक कम पहुंचता है और उसकी फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है। ये बात समझ में आई आपको? हाँ जी, अरे बोलो भाई,
कम कम आई सर।
कम कम आई है। हाँ कोई नहीं, दोबारा से इसको फिर से बताएंगे एक बार फिर से। मैं जो मैं क्लास है रिकॉर्ड कर ली है आपको, मैं इसका लिंक शेयर कर दूंगा, तो आप इसको दोबारा से देख लेना एक बार, और फिर भी नहीं आएगा तो दोबारा बता दूंगा मैं इसको एक बार और, ठीक है। तो देखो हमने तीन एग्जाम्पल पढ़े अभी तक, double bond, benzene, triple bond, और इसके अलावा एक एग्जाम्पल और पढ़ लो आप, एसिटाइलिन। तो क्या आपसे पूछ लेता है कि कौन कौन से मॉलिक्यूल के अंदर, जैसे ये होता है एसिटाइल मतलब एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड के अंदर क्या होता है भाई, मान लिया हमने कहा acetaldehyde C H three C O और एच, तो ये होता क्या है, इसको इस तरह से बना लो, ऑक्सीजन, यहाँ पे हाइड्रोजन और यहाँ पे C H three, ठीक है। तो इसमें हो, होता क्या है कि जो ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, देखो यहाँ पे भी जो हाइड्रोजन है वो किससे जुड़ा हुआ है, डबल बॉन्ड वाले कार्बन से, तो ANISOTROPICeffect काम करेगा, बिल्कुल करेगा। और ANISOTROPICeffect के साथ साथ देखो, अगर कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन था, अगर कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन था और उसके पास हाइड्रोजन जुड़ा हुआ था तो उसकी chemicalshift वैल्यू जाती है चार से छह, बट यहाँ पे कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन हुआ है तो यहाँ पे ऑक्सीजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव इफेक्ट भी काम करेगा, ठीक है। और ये जो इलेक्ट्रॉन्स थे, ये जो इलेक्ट्रॉन्स थे, इन इलेक्ट्रॉन्स का, इन इलेक्ट्रॉन्स का ANISOTROPICeffect भी काम करता है। तो एक बात ध्यान रखना कि एल्डिहाइड के अंदर जो ये हाइड्रोजन होता है इसके पास ANISOTROPICeffect भी है और दूसरा इलेक्ट्रोनेगेटिव इफेक्ट भी है, जिसकी वजह से इसकी जो chemicalshift है वो लगभग दस के आसपास होती है, ठीक है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ना, मतलब ANISOTROPICeffect क्या होता है कि जब किसी सिस्टम के अंदर पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो in presence of external magnetic field वो इलेक्ट्रॉन सर्कुलेट होते हैं और उन इलेक्ट्रॉन्स का अपना एक इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाता है। अब अगर किसी रीजन में वो इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड, अंदर वाला मैग्नेटिक फील्ड बाहर वाले मैग्नेटिक फील्ड को अपोज करता है, तो उस कंडीशन में हम कह सकते हैं कि न्यूक्लियर उस, उस रीजन में बाहर वाला मैग्नेटिक फील्ड कम आएगा। बट अगर किसी रीजन में अंदर वाला मैग्नेटिक फील्ड यानी कि इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड और बाहर वाला मैग्नेटिक फील्ड यानी कि अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड दोनों सेम डायरेक्शन में आ गए हो, तो उस रीजन में दोनों की डायरेक्शन सेम हो जाएगी और प्रोटॉन के पास मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा जाएगा, और ऐसे रीजन को हम बोलते हैं डीशील्डेड रीजन। और ऐसे रीजन में, ऐसे क्षेत्र में जो प्रोटॉन्स प्रेजेंट होते हैं उनकी chemicalshift वैल्यू बहुत ज्यादा हो जाती है, यानी कि उनकी chemicalshift value exceptionally high हो जाती है। बात समझ में आई है? हाँ जी।
Yes sir.
अच्छा, किसी को कोई डाउट हो तो बताओ।